यदि हमारे खेट में तालाब है तो हम तालाब से सिर्फ सिचाई का काम ही करते हैं और सिचाई के साथ साथ हम कुछ और भी काम कर सकते हैं आज हम इस बात पर चर्चा करेंगे दोस्तो तो जी हां आज हमने हमारे तालाब पर हम आपको लेकर के आये हैं और यह चर्चा हम आप निर्भर बन सके दोस्तों तो जब भी हम तालाप का निर्मान करते हैं जैसे कि हमने भी तालाप का निर्मान जब किया था तो बस हमारी एक ही मांसिक्ता थी कि हम इससे सिचाई का काम पूरा करेंगे क्योंकि खेती में सिचाई सबसे महतपूर्ण पहलू होता है और हमारे पास पानी नहीं था चुकि जलिस्तर यहाँ पर बहुत कम था बहुत नीचे यहाँ पानी था तो यहाँ पर कोई भी बोर्बेल सकसेज नहीं होता था हमारे 4-5 बोरबेल अंसक्सेज होने के बाद हमने ये तालाब का निर्मान लगबग एक भीगा के छेतर फल में किया है दोस्तों और जब से हमने इस तालाब का निर्मान किया है तब से हमें सिचाई में कभी कोई समस्या नहीं आई लेकिन चूकि आप अभी देख रहे हैं कि ये तालाब हमारा सूख चुका है और सूख चुका है लेकिन ये अपना पूरा काम कर चुका है दोस्तों इसने हमें कम से कम 3-4 पानी की ववस्ता की इसी तालाप से हमने अपनी जमीन में कम से कम 3-4 पानी हमने आराम से किये हैं इसके बाद अब ये तालाप सूख गया है लेकिन इसके बाद भी हमें अगर पानी की आवशक्ता होती है तो इस तालाप के पानी के संग्रहन क कारण जो हमने बाहर बोरबेल खुदबाया है वो पूरी तरह सफल है तो हम अब जो है बोरबेल में हमारी मोटर डाल देते हैं और बोरबेल से हम अपनी आगे की सचाई का काम करते हैं तो दोस्तों मैं आज आपको यह बताना चाहता हूं कि यदि आपके पास तालाब है तो आप सिर्फ सचाई तकी सीमित ना रहें हो सके तो इसमें मचली पालन जैसे सिंगाड़ा पालन जैसे या फिर मोती का जो प्रोडक्शन होता है उन सब के काम भी हम कर सकते हैं चुकि एक किसान के पास थोड़ा जानकारी का अभाव होता है तो शुरू मैं मुझ पर भी इंकारी के अभाव थे उसके कारण मुझे बहुत अच्छा लाब नहीं हो सका लेकिन मैं आपको अब ये शुरू से बताना चाहता हूं मचली पालन का काम भी मैं फिर शुरू करूंगा और फिर शुरू करने के लिए हमें तैयारी अभी से करना होगी तो आप देख रहें क जो आप के हमारा शुरू है अब इसके शुकने के बाद यह फसल कDERने की बाद हम इसमें हकाई कराईंगे इसमें मिट्टी फ cheapest अब छल्वाएंगे ॐँ पूर्वय न है यह जादा है आज पास है वह एक जैसी कराइंगे जिससे इसका तल है जो सर्वेश से वह एक जैसा हो जाए उसके बाद उसमें मिट्टी पलटने का हल क्योंकि इसमें भी बहुत सारे टानू रोगानू होते हैं जो कि आगे चलके समस्या देते हैं इसलिए अगर मिट्टी पल कि हम कुछ दिनों बाद इसमें थोड़ा चूना डालेंगे क्योंकि चूने से कैल्सियम से उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होगी थोड़ा जब इसमें पानी आएगा तो जब इसमें पानी आएगा तो हम थोड़ा सा चूना भी डालेंगे कैल्सियम पानी को शुद्ध करन अभी से करें यदि आप मचली पालन करना करतें इसमें सिगारा पालन भी हम कर सकते हैं इसमें मोती सीप के द्वारा मोती भी हम बना सकते हैं तो ये बहुत सारे फेक्टर पर मैं भी जानकारी एक अत्रित कर रहा हूँ और जो भी मैं काम करूँगा आपको अब्डेट बताता रहूँगा बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आते हैं अच्छे लगते तो फ्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें बहुत बहुत धन्यवाद